कल हमने पादप उतक तंत्र पड़ा था और उसमें तीन अलग-अलग हमने केटिगरीज पड़ी थी अधीचर्म उतक तंत्र, भरण उतक तंत्र और समवहन उतक तंत्र अधी चर्म में हमने एपीडर्मेस, एपीडर्मेस के साथ साथ उस पर मिलने वाले रोम और रंध्रों के बारे में जाना था, रंध्र यानी की स्टोमेटा, भरण उत्रक तंत्र ग्राउंड मेरिस्टेम देखें, तो उसमें हमने के लेयर्स पड़ी थी, हाइपोडर्मेस, की पेरिसाइकल, मज्जा और मज्जा रश्मिया, और इसके बाद तीसरा हमने समुपढ़ा था, समवहन उत्तक तंत्र का वेस्कुलर टिशूर सस्टम, उसमें हमने टाइप्स पड़े थे, मैंने शायद वहाँ ये भी स्पस किया था, कि समवहन उत्तक और समवहन पूल में क्या अंतर है, तो हमने समवहन पूल के प्रिकार बड़े थे, तीन प्रिकार थे, अरिये समवहन पूल बिल्कुल किलियरली जड़ों में मिलते हैं, समवहन पूल तने में और पत्तियों में पाये जाते हैं, जड़ों में नहीं पाये जाते, याद रखना समवहन पूल जड दो में देखने को मिलते हैं आज हम अब तीसरे टॉपिक पर आगे हैं और वो हमारा कहना चाहिए टॉपिक वो है जो पिछली तीन कख्षाओं में जो हमने पढ़ा वो यह दि हमने ढंग से पढ़ा तो आज हमें वो समझ में आने वाला है हम पढ़ने जा रहे हैं शारीरी की अनाटॉमी और वो पादप शरीर की जो तीन मुख्य रचनाएं हैं पादप शरीर में तीन मुख्य रचनाएं एक जड़ यहीं कि आज हम पढ़ रहे हैं शारीरी की बोलिये नहीं शारीरी की अनाटॉमी हम शारीरी की जड़ नमबर दो तना और नमबर तीन पत्ती में पढ़ेंगे ठीक है यह तीन साधार नाम हैं कभी आपने गौर नहीं किया जड़ को हम बाईलो जी की भासा में मूल तने को नो इस्तंब और पत्ती को पाण कहते हैं हम इनकी आंतरिक सरचना पढ़ने जा रहे हैं ठीक है लेकिन हमने बिंदू तो तीन लिखे लेकिन हमें सरचना पढ़नी है कुल छे वो कैसे चाए जड़ हो तना हो या पत्ती हम तीनों में ही पहले अध्यन करेंगे बीज पत्त्री पौधे में और फिर उनका अध्यन करें एक बीज पत्त्री पौधे में एक प्रणों भूमी के वायु प्तर का वायु वे भाग को हम प्रणों कहते हैं सब आ गई ठीक है मैंने यह के ना मैंने ऋ आप मांते ज़ख शब्द के गवी और इसे शब्द हैं और सही माइन देखा जाएं तो इन्जोस पर्म पॉद्धे जो होते के अंजोस पर्मी पॉद्धे ये वो पौदे हैं जिनमें पुश्प लगता है, फल बनता है और बीज फल भित्ती से ढखा हुआ होता है। येनि कि वो सभी पौदे, जिनमें बीज फल भित्ती के अंदर सुरक्षित है और हमें बाहार से दिखाई नहीं देता। वो सभी पौधे आवरतभीजी या अंग्रेजी बेंक हैं तो एंजीयोग इसपर्मी कहलाते हैं हमारे आज-पास हम जितने भी पौधे हमारे दैनिक जीवन में आज-पास हमारे घरों में वे देखते हैं वो दो प्रकार के होते है एक बीज पत्री और दीज पत्री वो किस आधार पर दिये हैं उनके पौधों के अंदर जो बीज बनते हैं उन बीज में किसकी सिंख्या देखी जाती है बीज पत्रों की देखिए बीज के अंदर बीज पत्रों की सिंख्या के आधार पर हम ये दो केटेगरीज बनाते हैं द कि बताओंगा, व daraufchnology सुन लाएं, समझ लाएं, वह पॉध हैं जिनके बीज में दो बीज पत्र होते हैं रीज पत्री, जिनके बीज में एक बीज पत्र होता है इक बीज पत्री ठीक है, अब हमें चुकि इन तीन भागों की आंतिक सरचना पढ़नी है, तो जड़की एदियम सरचना पढ़ेंगे, तो हमें दो ग्रुप्स बनाने पढ़ेंगे, दीवीश पत्री और तो अब हमारे पास कुल 6 बिंदू हो गई क्या, दीवीश पत्री जड़की सरचना, एक दीवीश पत्री पांड, एक बीश पत्री पांड, ठीक है, तब जाकर हम शारीरी की कम्प्लीट करे पाएंगे, और जब हम एनाटोमी पूरी कर लेंगे, तब हमारा टॉपिक होगा दृतियक व्रधिकारा, तो शुड़ू बात करते हैं, दीवीश पत्री मूल, हमारा पहल टॉपिक, दीवीश पत्री मूल की आंत्रिक सरचना, यहनी की शारीरी की, जब कभी हमें चाहे जड़ हो, तना हो या पत्ती हो, उसकी इंट्रोनल स्टेक्चर आंत्रिक सरचना का अध्यन करना होता है, तो उसकी अनुपरस्थ काट, का हम अध्यन करते हैं, यहां पर एक शब्द आया, क्या, अनुपरस्थ काट, अनुपरस्थ काट को हम शौर्ट में, टी-एस कहते हैं, टी-एस का मतलब है, ट्रांस्वर्स सक्षन, देखिए कैसे, दो शब्द होते हैं, एक टी-एस और इससे मिलता जुलता दूसा आप पीछे से बात ध्यान नहीं है, आपका वो दोनों बच्चेओं को कह रहा हूँ, अच्छा-च्छा, तब ठीक है, देखिए, यह कल्पना कीजिए तना हैं, ठीक है, हम इस तने की आंतिक सरसना का अध्यन करना चाहें, तो बाहर से तो अध्यन हो नहीं पाएगा ना, त sections दो तरीके से कट सकते हैं, या तो इस तरीके से sections काटे जाएं, ठीक है, और यह sections होंगे अनुप्रस्थ, ट्रांसवर, T.S. बोलेंगे इसे, या sections काटे जाएं, कैसे, खडे, तो इसे कहेंगे अनुदेधरिये, जब कभी हम internal structure पढ़ते हैं, तो T.S. का अध्यन करते हैं, तो जब हम इसके ऐसे sections काटेंगे, तो वो T.S. कहलाएगा, और ऐसे में sections हमारे पास कैसे आएंगे? गोल, और यदि हम यह काटेंगे, तो sections आएंगे, खडे, तो अध्यन करने के लिए goal sections काटे जाते हैं, इसको हम सामायने रूप में T.S. या प्रस्थ काट कहते हैं, चने की मूल, चना यानी की ग्रेम, चने की मूल की आंतिक सरचना का अध्यन करते हैं, इसलिए करते हैं एक टिपीकल रूट है, इसमें वो सभी रचनाय मिलती हैं, जो एक डिविश पत्री मूल में होनी चाहिए, कौन-कौन सी रचना, नंबर से हम पढ़ेंगे, लिखते ज नंबर दो, कौटेक्स, कौटेक्स वलकुट, ये बाहर से भीतर के क्रम में, मैं पढ़तों के पहले एक-एक बार नाम लिख रहा हूँ, और उसके बाद फिर हम एक-एक को बारी-बारी से लेंगे, नंबर तीन, अन्तहस्चर्म, अन्तहस्चर्म, एंडोडर्मेस, अन्तहस नंबर चार, परीरंब, परेुरंब, परीकल, परीरंब, परीकल, जाइलम फुलोयम जाइलम, फुलोयम और सबसे अंत में मज्जा ये क्रम मैंने लिख दिया बाहर से भीतर के क्रम में पाई जाने वाली रचनाओं का आप देखिए सामने स्लाइड लगी हुई है दिवीच पत्री मूल की और ध्यान दीजेगा इस पर एक-एक बात पर हम एक-एक बिंदू को लेके चल रहे हैं सबसे पहले दिवीच पत्री मूल में ये सबसे बहारी परत दिख रहे हैं आपको हम इसे कहेंगे एपीडर्मिस नहीं कहेंगे इसे ध्यान देना आप इस बिंदू पर बिंदू ये निकल के आ रहा है जितनी भी जड़े होती हैं उनकी सबसे बहारी परत को हम वही चर्मिया एपीडर्मिस ने कहकर एपीबलेमा कहते हैं बिंदू किलियर हो गया तो नाम हमने एपीडर्मिस ने कहें एपीबलेमा के दिया हिंदी में कहें तो मूलिये तवचा और इस मूलिये तवचा की कौशी का हैं वही एपीडर्मिस की भाती होती हैं लेकिन नाम हम उसे क्या दे देते हैं एपीबलेमा एक परत की एक परती है मोटी कोशि का है दूसरे बंदू पर आई ये जहां तने में हमने इस एपीडर्मिस के उपर क्यूटी कल बताया था कल लेकिन जड़ों में ये क्यूटी कल नहीं होती तो दूसरे जड़ों में नहीं होती है, तने में या पत्ती में होती है, तो हमारा दूसरा बिंदू ये निकल के आ रहा है, कि इस epidermis, जिसको हम epiblema कह रहे हैं, इसके ऊपर cuticle नहीं पाई जाती, तीसरा बिंदू देखिए, cuticle का बहाँ है, तीसरा बिंदू, कुछ गिनी चुनी कौशीकाओं से, एक अतीव रिधी के रूप में, एक रोम सद्रश्य रचना, बाहार की तरफ निकली हुई है, नाम है उसका, मूल रोम, root hair, कारिये आप सभी जान रहे हैं, क्या जल खनीज लवणों का अवसोशन करना, ठीक है, तो मूल रोम पाये जाते हैं, अंतर कर देता हूं यहीं पर, और वो ध्यान से सुनना, हम पढ़ रहे हैं दीवीच पत्री मूल, दीवीच पत्री मूल की एपी बलेमा पर जो मूल रोम है, वो संख्या में कम होते हैं, और जब मैं एक बीच पत्री मूल पर आऊंगा, तो इनकी संख बहुत ज़ादा होगी, तो क्यांता निकल के आया? कि यहाँ मूल रोम संख्या में कम हैं, दीविच पत्री मूल में, जब कि एक बीच पत्री मूल में इनकी संख्या असंख्य होती है, बहुत ज़ादा मिलते हैं, ठीक है? देखिए, एक बिंदू पहले और किलियर कर लें, श मूसला मूल, नाम सुना हुआ है? हम कहें taproot कहते हैं इसे, मूसला मूल को क्या कहते है? taproot, और दूसरी होती है, रेशेदार मूल, हाँ जिसे आप जखडा मूल कह रहे हैं, वो रेशेदार मूल है, fibrous मूल, ठीक है? ये दो नाम मैंने इसलिए लिखे, नोट करना बिंदू को, ये जड़ें धीबीच पत्त्री पौधों में होती हैं, और ये एक बीच पत्त्री में होती हैं, चित्र की आधार पर अंतर को समझ ये, मूसला मूल की एदियम सरचना देखें, तो वो कुछ इस तरीके से, ये मैंने एक मूल बनाई, प्रात्मिक मूल इसी से फिर दूसरी मूल निकली, फिर वहीं से और तीसरी इस तरीके से, यनि कि मूल से मूल इस तरीके से निकल कर साखाओं में बदल जाती हैं, हम कह सकते हैं, मूसला मूल में प्रात्मिक मूल, फिर दृतियक मूल, फिर तरतियक मूल, ऐसे कई साखाओं में साखाओं बन उता एक बीच पत्री पौधों में जो भी जड़े निकलते हैं एक ही स्थान से निकलते हैं और लंबे-लंबे धागे सद्रश रेशों के रूप में निकलते हैं यहां आपको नजर आ रही है उस चित्र में आप जो एपीडर्मिस वर्ड देख रहे हैं उसे एपीबलेमा माने इसके बाद epidermis के नीचे आनीची है hypodermis क्या यहां दिख रही है इससे साफ पता लग रहा है जड़ों में hypodermis नहीं होती हां बिल्कुल इस जेगे से आईए फिर तो कौन सा भाग आएगा hypodermis के बाद cortex तो आप देखिए यह पूरा भाग यहां से और अंदर तक का cortex नजर आ रहा है आपको ठीक है दिख रहा है क्या इसे हम cortex कहेंगे यह देखिए इस जेगे तक यह पूरे पूरा cortex नजर आ रहा है यहां तक देख लिजिए आप पूरा यह पूरा cortex है cortex की कोशिकाओं की विसेशता पर आएं cortex की कोशिकाओं मृदूत की हैं यह नहीं कि पतली कोशिका भित्ती वाली हैं गोल या अंडाकार हैं और उनके बीच में जगे जगे पर अंतर कोशी की यह इस्थ स्वाव है ठीक है भोजन को संचित करने का कारिय करती है लेकिन इन कोशिकाओं में हरित लवक नहीं पाया जाता आप देखिए भूरे रंकी यहां पर नजर आ रही हैं वो इसलिए ठीक है क्या तो यह cortex हो गया cortex भाग जहां तक परतों का सवाल है यह cortex में लगबग 6 से लेक 10, 12, 15 परतों का यह cortex बना हो सकता है इस तरीके से आप कौशिकाओं बनाएंगे cortex की कौशिकाओं जब कभी भी आप बनाएं तो यह जरूर ध्यान दीजिए यहां पर कि वो कौशिकाओं अपने आसपास की कौशिकाओं की कौशिका भित्ती को टच करती हुई हो ठीक है बिल का cortex बनने के बाद हम यह कहें कि cortex की सबसे अंतिम परत क्या किलाएगी cortex की सबसे अंतिम परत एंडो-डरमिस या अंताष्षर्म होगी तो यहाँ पर यह हम कलपना एंडो-डरमिस के कलने इसी कोलfteक्स के भार, यह देखिए यह एंडो-डरमिस मैंने ऐसी आकार में गोल बना भी है एंडो-डरमिस आप कहेंगे सर यह गोल क्यों बनी जबकि इनको गुलाई में बनाया ही नहीं है, तो देखिए, असल में हमने यह जो चित्र लिया है, यह चित्र एक हिस्से का लिया है, यह दि हम एक दूबीज पत्री जड़ की अनुपरस्त काट का एक पूरा हॉल डाइग्राम देखें, तो वो हमें कैसा नजर आएगा, गोल तो यह बहार की एपी ब्लेमा हो जाएगी, यह मान लीजिए, अंदर की क्या हो गई, एंडो, डर्मेस, और यह पित्त मान लें क्या, तो हम पूरे चित्र को एक साथ ड्रा नहीं कर सकते, अते जब कभी भी हमें चित्र की सरचना का एध्यन करना होता है, तो हम उसके एक इत रहा है क्या, तो यह वाला हिससा है, तो यह वाली हम चीज एपी बिलेमा करें, इस हिसे को काटेक्स करें और यहां पर अब हम कहां पहुंच चुकें, एंडो, डर्मेस पर, ठीक है, एंडो, डर्मेस भी एक परत मोटी ही होती है, डंबल, या ढोलग जैसी आकार की रचनाय होती हैं आप देखिए इस तरीके से थोड़ी बीच में से चौड़ी और किनारों से अरिये भित्तियां इनकी जो अरिये भित्तियां वो एक दूसरे से सटी रहती हैं कहना चीए अंतर कौशी के स्थल नहीं पाया जाता लेकिन एक विशेश बात जो मैं कल भी बता दिया था इन कौशीकाओं की कौशी का भित्ति पर सुबेरीन और लिगनीन का इतना अधिक जमा होता है कि वहां कैस्पेरियन पट्टिकाएं बन जाती हैं कैस्पेरियन पट्टिकाएं बनने से एक तरीके से कभी-कभी वह स्टार्ट सीथ मंद आच्छत का रूप ले लेती हैं लेकिन कहीं-कहीं पर जैसे मेंने यह एक कौशी का बनाया यहां पर मैंने पट्टी बना दी ठीके इस खेंगे भी यह पट्टी बन गई है जिस पर जमाओ है लेकिन ये जगे हमने खाली छोड़ दिये तो जो जगे खाली छूटी हुई है ये वो कौशी का जहां पर पट्टी का नहीं बनती और हम इसे कहते हैं मार्ग कौशी का मार्ग कौशी का ये पैसेज है लेकिन ये होती कहा है ये प्रोटोजाइलम के ठीक सामने, इधर आजाएगे, अब आप इतना इस पास दिखेगा नहीं, ये जो सर्कल दिख रहा है आपको इस पिंक कलर की जो रचना दिख रही है, उसके ठीक बाहर वाली, दिख रही है गोल सी परत, ठीक है, ये एंडोडर्मी से, ये नीचे ये पेरिसाइकल है, ये वाल कोशी का है, जो इस चित्र में आपको नजर में आ रही है, वहाँ पर आपको मार्क कोशी का हैं नजर आएंगी, लेकिन जरा कल्प ना कीजिए, चूकी मैंने कहा, उनकी स्थिती प्रोटोजाइलम के ठीक सामने हैं, और इस पूरे चित्र में प्रोटोजाइलम एक, दो, त में परत होगी, और वो परत भी म्रदु तकी कोशीकाओं से इस तरीके से मिलकर वनियुँए, कहीं पर भी बीच में इस्थान नहीं है、 इस परत को हम कहेंगे क्या, परी रम्भ, मैंने спस्थ किया था, परी रम्भ वो परत है, जो रम्भ के बाहर है, या मैंने यूबी कहा था कि एंडोडर्मिस के अंदर जो कुछ भी उतक है उसको हम रंब या श्टील कहते हैं और उस श्टील की सबसे बहारी परत को परी रंब कहा जाता है तो ये परी रंब मौजूद है कौन से उतक का बना हुआ परी रंब किस उतक का बना है जीवीच पत्री मूल में परी रंब किसका बना है इसके बाद फिर क्या है जायलम और फ्लोयम कल बताया था मैंने जडों में जो समवहन पूल है जडों के समवहन पूल बोलिए कैसे प्रिकार के होते हैं अर्ये प्रिकार के होते हैं पहली चीज़ दो अर्ये का मतलब रेडियल यनि की इन समवान पूलों में जाइलम अलग और फ्लोयम अलग तरिज्जा पर होते हैं ठीक है? अलग अलग तरिज्जाओं पर आपको शायर इस डाइग्राम में इतना इसपस्ट नजर नहीं आ रहा हो तो यहीं पर इसी दीवीज पत्री मूल की यहीं हम एंडोडर्मिस के अंदर वाले भाग को थोड़ा सा और यहां एक चित्र के रूप में देखें तो आपको बहुत इसपस्ट सा नजर आएगा यह देखिए हमने ऐसा एक सर्कल एंडोडर्मिस का ड्रा कर लिया यह एंडोडर्मिस हम कलपना कर रहे हैं हम इस एंडोडर्मिस की अंदर यह कौशी का है इस तरीके से बना सकते हैं बीच में मैंने यह डॉट डॉट नाइन जो बना ही है यह पत्ती का यह एंडोडर्मिस वाला भाग इसके बाहर कौन सा भाग होगा कॉर्टेक्स अब देखिए यहां पर होगा मज्जा मैंने एक जाइलम पूल की एक लाइन बना दिये और यह जाइलम पूल जो हैं यह तोटल डीबीच पत्तरी मूल में चार स्थानों पर ऐसे लाइन से अरेंजड होंगे यह एंडोडर्मी के अंदर वाला भाग इसमें चार अलग अलग इस्थानों पर जाइलम के आपको समूँ या पैचेज्ट नजर आएंगे और चार इस्थानों पर ही फिलोयम उतक के समूँ नजर आएंगे बीच वाला यहां सेंटर में एक बहुत छोटा सा इस्थान मज्जा होगा मज्जा को हम पिथ भी कह रहे हैं याँपर लेकिन देखिए एक चीज़ गौर करें यहां फिलोयम यहां जाइलम यहां मज्जा यह स्थान क्या बताएगा तो इस यह स्थान खाली नहीं रहता इस स्थान में भी म्रिदू तकी कौशिकाएं ऐसे आपस में बहुत ही हलकी पतली पतली बित्ती वाली इस तरीके से अरेंज रहती हैं और पूरा इस्थान ऐसे म्रिदू तकी कौशिकाओं से ऐसे भरा रहता है बहुत अच्छा बिंदू बता रहा हूं फिलोयम और जाइलम के बीच मिलने व संयोजी उतक कहते हैं कंजक्टिव टिश्यू संयोजी उतक हमने एक बात और यहां देखनी है देखो गौड से और शयाद आपको कल वाला बिंदू याद आ रहा हो यहां पर यह मज्जा बिलकुल सेंटर में यहां पर जो मैंने जाइलम का एक पैच बनाया और एक इसके आ जाइलम का आकार छोटा होता जा रहा है मैंने बताया था कि वो जाइलम जो पहले बनता है ठीक है प्रोटो जाइलम ठीक है या जो आकार जिसकी वाही का है आकार में छोटी होती है और जो जाइलम फिर बाद में बनता है वो मैटा जाइलम तो देखिए यहां पर हम इसे क् है प्रोटो जाइलम यह प्रोटर जाइलम है किदर की तरफ हुआ यह परीधी की और यह परीधी की और हुआ और बड़ा बड़े साइज के जिनकी मगाउन था यह हूंगे Pithiya कहा कंद्र की और और बताये जै ऐसी इोती है तो हम एसी इस्टिती को क्या बोलते हैं। यहां पर यह मज़्या बिल्कुल सेंटर में नजर आ रही है, आपको, यहां पर यह बड़े आकार के जाइलंग यहां बहुत इसपस्ट सा है फिर धीरे धीरे पर छोटे होते चले गए होगे तो यह एक जार कंडिशन है यहां तक कोई confusion है एक बिंदू और लिख लेना दीवीज पत्री मूल दीवीज पत्री मूल की जो मज्जा होती है वो मृदू तक की तो बनी होती है लेक चोटे से आकार की है आप इसके आगे वाला चितर भी देख सकते हैं यह चितर भी आपको दीवीज पत्री मूल का ही नजर आ रहा है ठीक है इसमें उस वाले चितर से इसमें थोड़ी सी भिनता नजर आएगी और वो यह कि यहां पर आपको metazylem और protozoylem बिलकुल साफ नज अजर आ रहे हैं ठीक है और दो जाइलम पूलों के बीच का देखो एक हिस्सा दिख रहा है क्या यह कौन सा है फ्लोयम के नहीं कि दो जाइलमों के बीच में कुल एक दो तीन चार समुझ जाइलम के और चार ही किसके फ्लोयम के चुंकि दीवीज पत्त्री इस मूल में कुल चार जाइलम और चार फ्लोयम है अत्य ऐसे सम्वहन पूल का एक नाम भी आप लिख सकते हैं इसे हम कहेंगे चतुर चतुरादिक सम्वहन पूल और इसका एक और भी नाम है टेट्राड जब चार सम्वहन पूल एक साथ ऐसे एक अंतर क्रम में होते हैं तो उसे हम चतुरादि सम्वहन पूल कहते हैं टेट्रार्ख कंडिशन कहलाती है टेट्रार्ख टी आर ए ए आर ए आर शी टेट्रार्ख ठीक है चार से कम सम्वहन पूल नहीं देखे जाते मिनीमम चार तो होते ही हैं एक दिवीच पत्री मूल में अधिक्तम छे हो सकते हैं इससे ज्यादा नहीं होते हैं चार मैंने इस चित्र में बनाएं पांच भी हो सकते हैं ज्यादा ज्यादा छे हो सकते हैं लेकिन जब मैं एक वीच पत्री मूल पर आऊंगा तो इनकी सिंख्या 6 से जादा होगी अंतर किस्पस्ट हो गया जहां दिवीच पत्री मूल में इनकी सिंख्या 4 से 6 के बीच में हैं एक बीच पत्री में इनकी सिंख्या 6 से अधिक होगी और उस इस्तिती में हम इसे नाम देंगे बहु आदी दारू ये तो हो गया चतुरादी मतलब 4 हैं और वो बही आदी दारू पॉली आर्क कहलाएगी ये टटरार्क और वो पॉली आर्क समझ में आया कोई confusion हो तो पूछ लीजिए एक और बिंदू नोट कर सकते हो जब हमने परीरंब पढ़ा यहां पर तो परीरंब का हमने कोई कारिये नहीं पढ़ा ठीक है लेकिन कारिये मैंने कल बताया था परीरंब का याद कीजिए हमने परीरंब का इक कारिये बताया था जड से निकलने वाली पाशर्विये मूल लेटरल रूट की उत्पत्ती किस से होती है परिरंब से होती है ठीक है और हम इस उत्पती को अंतरजात कहते हैं एंडोजीनस कहते है तो परिरंब से होती है यहां आपको यह देखिए इस चित्र में सब कुछ इस पस नजर आ रहा है मूल रोम एक बिंदू भूल गए मूल रोम एक कौशी किये हैं कलवता है था एपी डर्मेस के लिए नजर आ रही है जिसका नाम यहां एपी बलेमा भी बिल्कुल के लिए रहे यह पूरा भाग क्या कॉर्टेक्स का परियाप्त अंतरकौशी के स्थल यह एंडोडर्मी देखिए नजर आ रही है आपको डंबल मज्जा मैं मज्जा है बीच का भाग जुम्रेदू तक की कौशिकाओं का बना हुआ है यह तो काफी इसपस्ट दिखरी है मज्जा बागी दीवीच पत्री तने में मज्जा लगभक नगण्य मात्र होती है बहुत कम स्थान घेरती है एक बीच पत्री पौधे में बहुत अधिक विक्सित होती है यह सब कुछ किसके बारे में दीवीच पत्री मूल के बारे में प्रशन आया है दीवीच पत्री मूल के समवहन पूल कैसे होते हैं सीधा सीधा सा उत्तर भूलो एकजार्क होते हैं सबसे पहले तो अर्ये होते हैं अर्ये प्रकार के नंबर दो इण हमक रियं गर्टे फूर्जत ऑघक-जरी घंडीं में खब्द अरिय तो और एकजर कोम कहेंगे बहियाधि दारू और वो चत्वरागे। नहीए यह सरसना थी दीबीज-पत्री, मूलकी, अब हम आते हं एक बीच पत्री मूल की सरकारना पर एक बीच पत्री मूल ये नी की मौनकोर्ट कुछ हम यहांपर रचना पढ़ेंगे तर बिल्कुल वह की वह रचना निकल के आएगी देकिन कुछ अंतर निकल कर आएंगे और आप उन को थोड़ा सा गौर से देखें एक बार में चित्र को थोड़ा सा आप द्रा करना चाहें बेशक कर लीजिए वैसे स्लाइट पर वो चित्र बना हुआ है लेकिन यहां थोड़ा और इसपस्ट हो जाएगा कर दो लाएगा गज हम चित्र कर दो जाएगागाई बना हुआ है लेकिन यहाँ भीजिए कर दोड़ादी ऑगाई लेकिन नाया है झाल झाल यह मैंने गोल गोल रचना है जबकि हमने इससे पहले जो जायलम बनाए थे वो थोड़े बहु भूजा का राकृती में बनाए थे इन्हें मैंने यहां गोल बना दिया है तो हम जायलम को देखिए ऐसे भी बना सकते हैं हम जायलम को ऐसे ग्राउंड शेप में बना सकते हैं ल और इनी के बीच में क्योंकि यहां जड़के सम्मेहन पूल अरिये होते हैं अते इनके बीच-बीच में ये बोलिये किसके सम्मू फुलोयम के ये मज्जा मेटाजाइलम प्रोटोजाइलम मुख्य अंतर देखेंगे बना रहे हैं कि अभी डाइग्राम बना लिया बना लिया चलो देखिए वापस से वही क्रम से फिल हम एक के बार एक लेयर्स देखते हैं एक बीच पत्री मूल में भी वही लेयर्स होंगी जो मैंने वहां बोर्ड पे लिख रखी है हम शुरुआत करते हैं एपी बलेमा या मूल ये तवचा से आप दिखिए ये सबसे बहा बीच पत्री मूल में मैंने मूल रोम बहुत कम संख्या में बताये थे यहां पर मूल रोम काफी अधिक होते हैं तो आगया एक अंतर यहीं की मूल ये तवचा एक परत मोटी तो है लेकिन उस पर मूल रोमों की संख्या क्या है अधिक अधिक वह इसलिए है क्योंकि एक बी ब्रस्तंतु में जड़े हैं, तो पूरी की पूरी सम्मूर सतय पर मूल रोम ही मूल रोम पाये जाते हैं, लेकिन दिवीच पत्री मूल में मूल रोम कम क्यों हैं, क्योंकि वो केवल कौन से छेतर में, परिपक्वन छेतर में ही मौजूद हैं, ठीक है, इसलिए वहाँ उनकी स कोशी के स्थान है भूजन को संचित करने वाले है लेकिन हरी तलवक नहीं है वही बिंदू है कोई उसमें विशेश अंतर नहीं है कोटेक्स की कोशीकाओं में परियाप्त अंतर कोशी के स्थान कोशी का हरी परत है डंबल जैसी आकरती की कोशी का है कैस्पेरियन पट्टी का है जहां मौजूद नहीं है उन्हें यहां मार्ग कोशी काएं कहेंगे क्यांकि वह जलको उस मूल रोम से कोटेक्स से होते हुए आगे प्रोटोसायलम तक पहुंचाएंगी इसी एंडोडर्मिस के ठीक नीचे एक और परत है जो यहां बिल्कुल किलियर तो नहीं है और यहां पर यह दे रखा है वो पैरिसाइकल है मैंने यहां पर भी उसको बनाया नहीं है इस जगे पर होगा हो इसके ठीक नीचे एक पैरिसाइकल की परत और पाई जाएगी ठीक है लेकिन मैं यहां थोड़ा किलियर करूँ, एकवीच पत्री मूल में पैरिसाइकल इतनी सपस्ट भी नहीं होती है, वजय क्योंकि वहाँ पाशर भी मूल की उत्पत्ती का जैसा कोई concept नहीं होता, क्योंकि एकवीच पत्री मूल की जड़ें क्या साखित होती हैं, नहीं, गुच्छे के रूप म यहाँ फिर अंतर एक निकल के आ रहा है, वहाँ जायलम फलोयम के पूल कुल कित्ते थे, चार, यहाँ पर इनकी एदियम संख्या गिने, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, ठीक है, छे से अधिक हम लिख सकते हैं, अब छे से अधिक में आठ भी हो सकते है दस भी हो सकते हैं, यदाकदा बारा भी हो सकते हैं, जहां तक मैंने इस जड़की बात करें, तो एक टिपिकल एक बीच पत्री मूल, मक्का के पौदे की हम देख सकते हैं और यह मक्का के पौदे की जड़की ही सरचना है, जिसमें समभन पूलों की सिंख्या आठ, मिनीमम देख की जाती है मैंने तो यहां चित्र में साथ ही बनाए लेकिन वही पोजीशन है बड़े जाइलम मज्जा की तरफ छोटे जाइलम एंडोडर्मिस यानी की परिदी की तरफ तो एकजार कंडिशन हो गई अरिये समवेन पूल है जाइलम पूलों के बीच में फ्लोयम के उत जग पाये जाते हैं मज्जा यहां पर अपेक शाक्रत बड़ी है आप देखिए कितना इस्थान घेर रखा है मज्जा ने तो एक बीच पत्री मूल की जड़ों की मज्जा बहुत अधिक विक्सित होती है ठीक है यह एक बीच पत्री मूल कंप्लीट हुआ अब आजाईए अंतर पर मुख्य रूप से चार अंतर निकल के आ रहें एक बीच पत्री मूल और दीवीच पत्री मूल में बता सकेंगे पहला अंतर लिख लेना आपको यह याद नहीं रहे तो हम दो कॉलम बना लें दीवीच पत्री और एक बीच पत्री मूल के द्वी बीज पत्त्री मूल और दूसरे कोलम बनाएंगे एक बीज पत्त्री मूल का पहला अंतर बोलिए मूल रोम संख्या में कम कहाँ पर मिलेंगे ये एपी बलेम आपर तो लिग लेना एपी बलेम आपर मूल रोम संख्या में कम और यहां क्या हो जाएगा संख्या अधिक संख्या में यह अधिक होते हैं ठीक है यह संख्या में कम यह संख्या में अधिक नमबर दो गुलिए संवहन पूल यहां के संवहन पूल जाइलम कर सकते हैं इसको संवहन पूल में जाइलम जो है वो टेटार्क है और यहां जो जाइलम है वो पॉली आर्क पॉली आर्क का मतलब है बहु आदीदारू बहुत सारे हैं बहु आदीदारू तीसरा विंदू मज्जा अल्प विक्सित मज्जा अल्प विक्सित बहुत छोटी है यह कह सकते हैं आप आकार में कैसी छोटी और यहां पर मज्जा बड़ी वे पूर्ण विक्सित बड़ी वे पूर्ण विक्सित और एक अंतर परिरंब क्या हाँ इसमें इत्ताईसपस्ट नहीं होता एक अंतर और आप बना सकते हैं वो यह कौर कीजिएगा दिवीज पत्री मूल का जो कार्टेक्स होता है आकार में छोटा होता है ठीक है और यहां पर उसकी layers, आकार से मतलब है layers से ठीक है, इन्हीं की दीबीच पत्री मूल का cortex में परतों की सिंख्या कम होगी, एकबीच पत्री मूल में cortex में परतें जादा होगी, परतें समझ रहे हैं, जैसे मालीचे वहां 8 से 10 परत है, तो यहां पर 15 से 18 तक हो सकती हैं, तो परतें जादा होगी, यह चार अंतर बहुत इसपस हैं, बाई की तो endodermis में कोई विशेश अंतर नहीं है, और भी ऐसा कोई नहीं है, हाँ, सिंखाहडा एक जलोद भित पौधा है, और जल में उगता है, तो उसकी जडों को प्रकाश मिलता रहता है, जल से वह अंदर चले जाती, प्रका इस वाला भाग म्रिदूतक की कौशिकाओं का बना होता है, और हरितलवक म्रिदूतक की कौशिकाओं में जादा होता है, देडूतक में तो हम हरितलवक की कलपना इसलिए नहीं कर सकती, क्योंकि वो तो कौशिकाओं मृत होती है, डेड होती है, जायलम फ्लोयम में हम कहां क कलपना करेंगे क्योंकि जायलम में मैंने उस दिन नीभा था तीन में जे चार कोशीक है उस में 3 तो डेड़ हैं एक जीवीत है तो वहां हरितलवक का कोई concept नहीं है तो हरितलवक जहां हम बात आती तो म्रिदु तक कोशीकाँ में ही सोच कर चलें. ठीक है वैसे इस थूल कौन उतक की कौशिकाओ में हरितलवक होता है लेकिन मर्दूतक में इसकी मात्रा जयादा होती है और इस परस्ट कर दोऊं सबसे ज़्यादा हरितलवक पत्तियों में मिलता है. तो पत्तियों की जो म्र्दूतक की कौशिका species होती हैं हम उनका एक विशेश नाम भी देते हैं और आप सभी जानते हैं पन मध्धो तक मिजोफिल उतक नहीं होता पत्तियों में तो मिजोफिल उतक म्रद्धू तक भी तो है और उसमें प्रचूर हरितलवक पाया जाता है यह हमारा पहला बिंदू यह नहीं कि शारी दीकी में तीन बिंदू पढ़ेंगे तो पहला बिंदू कंप्लिट हुआ और उसका नाम था दीवीच पत्री और एक वीच पत्री मूल की आंत्रिक सरजना इसमें कहीं डाउट्स हो तो आप पोच लें इसी का एक और चित्र है आप देखें तो यह देखिए यह भी एक वीच पत साइकल है एंडोडर्मिस में और जायलंग फ्लोयम के समूदे के एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, जारा, बारा तक हैं और इससे फिर आगे प्रोटो जायलंगे बीच बीच में यहां पर फ्लोयम के पैचेजेज नजर आएंगे जैसे यह फ्लोयम यह फ्लोयम दिख रहा है और बीच में पूरा हिस्सा मंचार का, मज्जम्रदू तक का बना हुआ है, ठीक है, इसस आल अबाउट रूट के बारे में, अब हम आते हैं तनी की शारिदी की, तनी की आंत्रिक सरचना, मैंने किलियर कर दूँ, यदि हम दीबीच पत्री मूल प दिखते हैं, जिसमें वो सभी सरचनाय मौदूद होती है, जो हमको अध्यन करने के लिए जरूत है, तो चनी की जड़ में ये सभी रचनाय मौदूद हैं, और ऐसे एगवीच पत्री मूल का अध्यन करना हो, तो सबसे बेस्ट मक्क की है, ठीक है, अब ऐसा तो घास की ये पत्री हम जड़ को देखेंगे, तो वो भी एगवीच पत्री है, चाओल, गेहूं, जो ये सब एगवीच पत्री पौदे हैं, इनमें भी ठीक ऐसी structure मिलेगी, लेकिन मक्का की बादों में बहुत सपस्ट हमको नजर आए, अब आईए दीवीच पत्री तना, इसमें यहां पर उधारन जो लेके चलेंगे, वो सूरज मुखी, सूरज मुखी, सन, फ्लावर का लेंगे, उसके तनी की internal structure का अध्यन हम यहां पर करने जा रहे हैं, दीवीच पत्री तनी की आंतिक सरचना में, इसमें भी layers कुछ मिलते जुलती यही होंगी, और कुछ अलग हटके भी 2-3 बिंदू और हमको यहां देखने को मिलेंगे, दीवीच पत्री तनी की आंतिक सरचना, कौन-कौन सी layer से लिखते जाएए अधी चर्म, अधी चर्म कहें तो यहां पर epi dermis, अधस चर्म hypo dermis, samanyi cortex, samanyi valkut general cortex, antahestral endodermis, parirambh, paricycle, jylem, floyam, और एक नया शब्द और आगया, एधा, इन्होंने मिलकर क्या बनाया, समवहन, पूल, मज्जा, और एक और शब्द आगया, मज्जा केड़ने, देखिए हमने मज्जा केड़ने जड़ों में नहीं पड़ी थी, नहीं डिस्कस किया था, लेकिन आप ये नमाने होती दियें, होती है जड़ों में भी, मज्जा केड़ने, लेकिन दिवीश पत्तरी जड़ में वो कब दिखाई देती है, जब वित्यक व्रध्धी होती है, तब वो नजर आती है, तो इस तरीके से ये आठ रचनाएं हम यहाँ एक दिवीश पत्तरी तने में एक किवादे किया देखेंगे, ये देखिए, ये आपको ये दिवीश पत्ती तने की सरचना बनानी है, बेशक मैं यहाँ बना दूँगा, लेकिन एक बार आप थोड़ा सा यहाँ स्लाइट पर जाएए, ये चित्र देखिए आप, शाद ये चित्र आपके समझ में नहीं आ रहा है, असल में ये पूरा की पूरा एक राउं इनिकी TSA transfer section है सूरज मुखी के तने का, इसमें जो ये आपको ये नजर आ रहे हैं, बहुत सारे different passages नजर आ रहे हैं, सूरज मुखी का तना लहरदार होता है, और खास बात उसमें समवहन पूल एक वलय के रूप में, रिंग के रूप में होते हैं, ठीक है, बात सूरज मु पत्री तने होते हैं, सभी में समवहन पूल वलय के रूप में होते हैं, आप कहेंगे सर जड में भी तो ऐसा ही था, लेकिन मैं ये बिंदू यहां इसलिए बता रहा हूँ कि जब हम एक वीच पत्री तना पड़ेंगे, तो वहां समवहन पूल हमको वलय में नजर नहीं की नजर आ रही है, ये पहली लाइन एपिडर्मिस की, दूसी लाइन हाइपोडर्मिस की, फिर ये कॉटेक्स और उसके बाद ये लहरदा जो रशना दिख रही है आपको, दिख रही है क्या, ये एक तरीके से पैरिसाइकल, उसके ठीक पीछे एंडोडर्मे और ये पूरा ये पूरा एक जो बंच दिख रहा है आपको ट्राइंगल शेप में, ये है समवहन पूल का, जिसमें जाइलम है, एधा है और फ्लोयम है, एधा का मतलब केम्बियम, और बीच का जो भाग दिख रहा है आपको ये, ये सारा क्या है, मज्जा, ठीक है, ये तो एक पूरा कंस इसमें हमने एक हिस्से को यहां पर चित्रित किया है, आप थोड़ा सा यहां बना लें, आपको थोड़ा एजी रहेगा, समझने में भी, ये मैं बिलकुल एक पार्ट लेके चल रहा हूं, ये हम एपीडर्मिस का हिस्सा बना रहें, इसके किसी एक भाग से हमने एक प्रवर कोम भी कह सकते हैं, कल बताय तो था, क्या है अंतर मूल रोम में रिस्तम रोम में, ये बहु कोशी के रोख एक कोशी के है, यहां बना दीजिए, आप चाहें तो एक और बना सकते हैं इस तरीके से, लेकिन कंडिशन ये है कि बहु कोशी के होना चाहिए, एक लेयर और इसके रख्षा करेगी हम इसे कहेंगे क्यूटीकल उप तवचा दिखिए बहुत सारे छात्र इन तीन नामों में बहुत किन्फूज होते हैं एक नाम है अधीचर्म ठीक है एक शब्द है उप तवचा और एक है अधस चर्म इन तीन नामों में बहुत किन्फूजन रहता है लेकिन इनी तीनों नामों के में अंग्रे जी के शब्द बोल दूँ तो बहुत इजीली याद हो जाते है एपीडर्मिस, हाइपोडर्मिस और क्यूटीकल वो ज़्यादा सरल लगते हैं तो देखिए हम अधी चर्म किसको कह रहे हैं तने की सबसे बहरी परत को ठीक है जो एक परत मोटी है एक ही परत के रूप में होती है ये एपीडर्मिस अंतरकौशी के स्थल भी नहीं होते म्रदूत की कौशीकाओं की बनी होती है अर्य बित्य एक दूसर से सटी हुई होती है और एक खास बात प्राय इन में हरित लवक भी नहीं पाया जाता एपसेंट होता है तो ये तो होगे अधी चर्म एपीडर्मिस इस एपीडर्मिस की कौशीकाओं एपीडर्मिस की कौशीकाओं के ऊपर एक मोटा क्यूटीन का बना हुआ आवरण मिलता है जिससे हम कहते हैं क्या ओपत्वचा और दूसरा नाम क्या तो अब क्यूटीकल के लिए रो गया यह क्यूटीकल याद रख लिजिए दीवीश-पत्री तने में भी है और एक-वीश-पत्री तने में भी है लेकिन बिंदु को नोट कर लेना जलोद भित पौधे जो होते हैं जलोद भित पौधे चाहे वो दीबीच पत्त्री हो या एक बीच पत्त्री हो जो जल में रहते हैं उनकी epidermis के उपर cuticle नहीं पाई जाती है cuticle absent होती है उनमें cuticle absent होती है बलकि उनकी epidermis के उपर तो एक मौम जैसा पदाष्ट मूसीलेज आवरण मिलता है जो पौधे की सतह को या पौधे को गलने से भई पानी में ये पौधा पूरे 24 घंटे रहेगा तो गल नी जाएगा सड़ जाएगा अते वो epidermis के उपर मूसीलेज का शिलेशमा का आवरण मिलता है जो पौधे को गलने और सड़ने से बचाता है बलकि क्यूटीकल वहाँ absent है मूसीलेज का आवरण है क्यूटीकल के कारिये बताईए कल बताया था क्यूटीकल क्यूटीकल वास्पोसर जिंकी दर को कम कर देती है ठीके और पौधे को सुरक्षा तो देगी क्यूटीकल जितना मोटा आवरण होगा तनी की भीत्री सते पर ये दी कोई जीवानू, कवाक या कीडे, मकोडे अंदर भी आना चाहते हैं तो क्यूटिकल उनके प्रवेश को रूख देती है तो सुरक्षा भी कर रही है और वास्पो सरजिन की दर को कम भी करती है एक ही परत मोटी है, आपको शायर इस चित्र में नजर नहीं आ रही है लेकिन देखिए गौड से इस एपिडर्मिस को उपर एक काल इसी परत दिख रही है, मोटी सी ठीक है, मैंने उसे अलग से बना दिया यहां, बाकि वो उसी के साथ ही है ठीक है, एक परत, और यह बहु कोशी किये, जिनने हम इस्तमरों कहें या ट्राइकों कहें बात एक ही है आगे बढ़ें, दिखिए, इसके नीचे फिर यह पूरा पूरा हिस्सा, दिख रहा है दिख रहा है क्या, यह एक्च्वल में यहां इतना स्पस्थ नहीं है, मैं यहां स्पस्थ कर दूँ एपीडर्मिस के ठीक नीचे, आप चाहिए बेशक बना लें, यह ओल शेप या अंडाकार आकृती की कोशी काएं मैंने एक परत बनाई, फिर इसके नीचे एक और बना दी और ज्यादा ज्यादा दो या तीन परतों की बनी हुई, यह रचना एपीडर्मिस के ठीक नीचे की जो कौशी काएं हैं, जो हाइपोडर्मिस बना रही हैं, इनके बीच में यह जो खाली स्थान है, हम इस खाली स्थान को कहना चीए, कौशी का भित्ती पर इस थूलन के कारण इसे भरा हुआ बनाएंगे, तभी यह हाइपोडर्मिस एक